कितनों की तकदीर बदलनी है, कितनों को रास्ते पर लाना है तुम्हें। अरे अपने हाथों की लकीरों को मत देखो मेरे यार, इन लकीरों से भी आगे जाना है तुम्हें। नमस्कार साथियों, मैं राजकुमार आप सभी का स्वागत करता हूं अपने परिवार PVRstudy में। आज के सेशन में हम बात करेंगे आपका प्रॉफिट एंड लॉस का जो नेक्स्ट अध्याय है, या फिर सॉरी अध्याय नहीं ले मतलब क्लास बोलेंगे, क्लास नंबर 32 होगी ये टोटल क्लास का, जिसमें कुछ टाइप के क्वेश्चन जो बच रहे थे उसको भी मैं आगे आपको करवाऊंगा। क्वेश्चन को पहले अगर आप ध्यान से पढ़ोगे प्यार से तो चीज़ें समझ में आती हैं, है ना। ध्यान से पढ़ने से तो इंसान भी समझ में आता है, क्वेश्चन तो जरूर आएगा। चलिए देखते हैं क्या कहता है। कह रहा कि जतिन एक वस्तु को उसके मूल्य से 10% कम पर खरीदता है, मतलब उसका जो मूल्य है वस्तु का उससे 10% डिस्काउंट पर उसको क्या करता है, परचेज करता है। आगे क्या कहता है, और उसके मूल्य से 10% अधिक पर उसको बेचता है, मतलब सेल करता है, यानी सेलिंग प्राइस क्या है, 10% बढ़ा दे रहा जितना खरीदा है उतने पे। ठीक, आगे कह रहा उसका लाभ बताइए कितना लाभ होगा। चलो भैया सीधी सी बात है, यहाँ पर मोटा मोटा हम लोग को सिर्फ और सिर्फ आंसर निकालना होता है। ऑप्शन आपके सामने दिया गया, जल्दी से हर एक बच्चा कमेंट करके बताएगा, फटाफट लग जाओ भाई। अरे देखते क्या हो, कोशिश तो करो ना। चलो मानते हैं कि वस्तु का मूल्य 100 रुपया है, चूंकि यहाँ पर कुछ दिया नहीं है, हम मान लिए कि 100 रुपये की वस्तु है। कह रहा कि 10% कम पर खरीदता है, मतलब भैया ये जुगाड़ लगा के 90 रुपये में खरीद लेता है, क्योंकि 100 का 10% अगर कम करोगे तो 90 बचेगा। ठीक, आगे कहता है और उसके मूल्य से 10% अधिक पर बेचता है। किसके मूल्य से? उस वस्तु का मूल्य जितना है, उस वस्तु का मूल्य तो कितना है, 100 रुपये है, इससे 10% कम पे खरीदा, मतलब उसने 90 पे खरीदा, यानी इसका जो सीपी है 90 है। और कह रहा कि उसके मूल्य से 10% के अधिक पर बेचता है, मतलब जितना मूल्य है उससे 10% अधिक, मतलब कि 100 का 10% अधिक करेंगे बच्चा 110 हो जाएगा। ये क्या है, इसका बेचना है, मतलब सेलिंग प्राइस है। कह रहा कि लाभ परसेंट बताइए, तो बच्चा पहले ये तो देखो कि उसमें लाभ हो रहा है उसको कितना रुपया का, तो अगर इनको आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो 20 रुपया आएगा। कितना आएगा, 20 आएगा ना। आपको पता है लाभ परसेंटेज जब हम लोग निकालते हैं तो लाभ परसेंटेज बराबर होता है लाभ गुणे 100 बटा सीपी, यानी क्रय मूल्य, मतलब कि 90। अरे एक शून्य से एक शून्य काट दो बच्चा, बचता का है, हम्म कितना बच गया ये, 2000 बच रहा है, कुछ और बच रहा है, कुछ गड़बड़ हो रहा है का ना, कुछ नहीं गड़बड़ हो रहा है। ये लो 200 बटे नौ आ रहा है, ये परसेंटेज हो जाएगा। लेकिन इसमें तो अफसोस की बात कोई ऑप्शन हमें दिया ही नहीं है, कोई नहीं दिया है ना। 9 से भाग करोगे 9 दूना अट्ठारह, ये यहाँ फंस रहा है, 9 दूना अट्ठारह, फिर 2 बचेगा, 9 दूना अट्ठारह, मतलब ऊपर जाएगा 22 बार जाएगा, तो बच्चा कितना हो जाएगा, 22 सही दो बटा नौ परसेंट। क्यों, क्यों भैया, क्यों भैया, आ, ये देखो, ठीक, क्यों? क्योंकि सात बार जाएगा नहीं, सात नौ तिरसठ किसी हद में नहीं जाएगा, बाईस से दो बटा नौ परसेंट। जल्दी से लिख लो इसको फटाफट, ये आपका आ गया आंसर। और इसके बाद फिर हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए ये ट्रिकी क्वेश्चन है, इनमें हम बेसिक नहीं बताएंगे। अगर आपको बेसिक नहीं आता तो आप जरूर संपर्क करें और जीरो लेवल की गणित देखें, ठीक है। ये बेसिक भैया आना चाहिए बाबू, आपको नहीं समझ में आया वीडियो को रिपीट करिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने तुरंत। चलिए अगले सवाल की तरफ आगे बढ़ते हैं। देखिए बहुत ही अच्छा सवाल है ये और बहुत ही सिंपल सा है ये। क्या कहता है जरा ध्यान से देखना। कह रहा है कि जो बीस वस्तुओं का क्रय मूल्य है वो एक्स वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है। मतलब क्रय मूल्य का मतलब होता है कास्ट प्राइस, जिसे सीपी बोलते हैं, ठीक है। और विक्रय मूल्य का मतलब होता है सेलिंग प्राइस, जिसे एसपी बोलते हैं, ठीक है। तो चलो बीस वस्तुओं का क्रय मूल्य यानी कि ऐसे ही निकाल लो शॉर्टकट में, हमें चूंकि सिर्फ आंसर निकालना होता है एग्जाम में। ऑप्शन आपके जो भी हैं, देखो ट्वेंटी वस्तुओं का जो सीपी है, यानी कि आप ऐसे कह सकते हो twenty into C P equal X into S P, ठीक है, समझ रहे हो ना। अभी ये थोड़ा सा कम समझ में आएगा, पाँच मिनट टाइम देना, आ जाएगा। तो यहाँ से अगर आप इसको C P upon S P करोगे बच्चा तो यक्स अपान ट्वेंटी होगा, यानी यहाँ से आपको ये मिलेगा कि जो सेलिंग प्राइस है बीस रुपया है और कॉस्ट प्राइस क्या है, एक्स रुपया है, ठीक है। नहीं समझ में आएगा बता देना, अभी मैं फिर से बता दूंगा, टेंशन नहीं लेना, ठीक है। चलिए एक बार फिर से समझते हैं क्वेश्चन। कह रहा कि बीस वस्तुओं का जो क्रय मूल्य है वो यक्स वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है। जैसे ये कहते नहीं कि मोहन की आयु सोहन की आयु के बराबर है, तो भैया कुछ भी उल्टा पलटा कर सकते हो ना उसके लिए, कि नहीं कर सकते हो? कर सकते हो ना। जैसे मैं कहूँ अगर ये दोनों मार्कर की कीमत बराबर है तो चाहे आप ये ले लो चाहे ये ले लो, हम्म, तो बस वैसे ही कुछ यहाँ पर भी हो सकता है। आपको पता है कि लाभ परसेंट बराबर सूत्र होता है, क्या होता है? प्रॉफिट परसेंट इक्वल जो फार्मूला होता है वो होता है प्रॉफिट इंटू हंड्रेड अपान सीपी, है ना। तो भैया प्रॉफिट कब होता है? जब सेलिंग प्राइस से कॉस्ट प्राइस घटता है, विक्रय मूल्य से क्रय मूल्य घटता है तब प्रॉफिट होता है। लेकिन अगर क्रय मूल्य से विक्रय मूल्य घट जाए तो, तो लॉस होता है, हानि होती है। तो हमें लाभ परसेंट दिया, इसलिए हम क्या करेंगे, विक्रय मूल्य जो कि अभी अभी हमें मिला है ट्वेंटी माइनस ये क्रय मूल्य अपान क्रय मूल्य इंटू हंड्रेड, ये चीज़ें हम करेंगे। ये ट्वेंटी परसेंट जो है इसकी जगह पे पच्चीस दिया है भैया, यहाँ पे कहा ना कि ट्वेंटी फाइव परसेंट है, तो चलो कर लेते हैं। ये twenty minus x upon x और ये इंटू हंड्रेड। आपको पता है का पता है, ये हंड्रेड इधर आएगा गुणा में, यहाँ भाग में हो जाएगा, कट जाएगा, एक बटा चार आएगा। कितना आएगा? एक बटा चार। यहाँ पे नहीं दिख रहा होगा तो मैं इधर साइड ला के कर देता हूँ। तो भैया ये कितना हो जाएगा, वन अपान फोर हो जाएगा और इक्वल का twenty minus x upon x, इसको आप गुणा करो, हल करो, ठीक है।
हम्म समझ में आ रहा ना? ये हो जाएगा यक्स, इसका गुणा करोगे अस्सी माइनस ये फोर एक्स, इसमें से घटाओगे तीन आएगा, ठीक है। कुल मिलाकर के जब इसे आप फाइनल में हल करोगे तो यक्स की वैल्यू सोलह आएगी। नहीं समझ में आएगा तो बता देना, मैं फिर से बता दूंगा, टेंशन नहीं लेना। ओके, ठीक है। अगर कोई कंफ्यूजन है तो बता देना। यक्स की वैल्यू सोलह कैसे आएगी, अगर आपने बेसिक मैथ सीखा है तो आपको पक्का ये सब समझ में आएगा। लिख लीजिए, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा तो आप जीरो लेवल मैथ देखिए बेसिक वाली, वहाँ पे ये सब बताया जाएगा हल करके कैसे यक्स का मान यहाँ पे निकालेंगे ऐसी स्थिति में, ठीक है। One upon four into twenty minus x upon x है, यहाँ से एक्स का वैल्यू सिक्सटीन कैसे आया, इसके लिए आपको बेसिक सीखना होगा अगर नहीं आता। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं, ध्यान से देखना। और हाँ, आपसे विनम्र निवेदन है, अगर आप इसे यूट्यूब पे या फेसबुक पे डेमो के रूप में देख पा रहे हैं तो आप कृपया करके PVRstudy चैनल को सब्सक्राइब करें और PVRstudy के फेसबुक पेज को लाइक अवश्य करें। तीसरा सवाल बहुत ही ध्यान से देखिए, बड़ा ही मज़ेदार है, बड़ा ही समझदारी वाला है और ये क्वेश्चन आपकी अध्यापक भर्ती परीक्षा में पूछा गया है। जरा ध्यान से सुनना। जब कोई वस्तु खरीदी जाए और उन पे कुछ अलग-अलग कंडीशन दी गई हो, जैसे देखिए ये क्वेश्चन हमारे पास है, कह रहा है क्या, कह रहा कि एक व्यक्ति दो किताबें चार सौ दस रुपये में खरीदता है। मतलब एक व्यक्ति है जो दो किताब खरीद रहा है, कितने में भैया, चार सौ दस रुपये में खरीद रहा है। यहाँ पे ध्यान देना, दो किताब चार सौ दस रुपये में खरीदता है। उसमें कह रहा है कि एक से उसे पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट होता है तथा दूसरी से उसे दस परसेंट का लॉस होता है, ठीक है। मतलब फर्स्ट बुक से उसे पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, लाभ हो रहा है, दूसरी से उसे दस परसेंट की हानि हो रही है, समझना, ठीक है। तो कह रहा है कि दोनों किताबों का अलग-अलग मूल्य बताइए, मतलब दोनों का इकट्ठा इन्होंने पेमेंट किया चार सौ दस रुपये, लेकिन ये नहीं पता कि भैया पहली किताब जिस पे लाभ हुआ था कितने रुपए में मिली थी, जिस पे हानि हुई थी कितने में मिली थी, ये नहीं पता है। तो इसके लिए एक ट्रिक होता है जो कि आपके सामने मैंने पेश कर दिया है। ये आप दोनों का रेशियो यहाँ पर निकालेंगे तो आपको मिलेगा ये प्रॉफिट वाली एंड लॉस वाली, ठीक है। तो बच्चा सी प्रॉफिट मतलब पंद्रह परसेंट और लॉस मतलब ten percent equal hundred minus L, L मतलब लॉस टेन, और ये रेशियो हंड्रेड प्लस प्रॉफिट मतलब फिफ्टीन, यहाँ पर नब्बे और एक सौ पंद्रह बनेगा। बच्चा इनको काट दो, पाँच से अठारह आएगा, पाँच दूना दस, पाँच तीन पंद्रह, ठीक है। इनका जो रेशियो आएगा सी पंद्रह और सी टेन का एटीन एंड ट्वेंटी थ्री आएगा। आपको पता है रेशियो में ये सब बदल जाते हैं मान, रेशियो में मान बदल जाते हैं। यानी अगर हम प्रॉफिट वाले का वैल्यू देखेंगे, यहाँ से सी पी का मान कितना है तो भैया तेईस होगा। ये मत सोचना कि सी पी का मान अठारह होगा, सी एल का मान तेईस होगा, नहीं, सी पी का मान तेईस होगा, सी एल का मान अठारह होगा, ऐसा होता है। तो जब यहाँ से हम क्या करेंगे, सी पी निकालेंगे, अरे यार प्रॉफिट जानते हो ना आप, हाँ तो सीपी निकालेंगे तो क्या होगा, ये 23, क्यों 23, फिर वही कर लिया मैंने जो करना नहीं था। हाँ जरा यहाँ से सोच के बताओ, सीपी निकालोगे तो क्या होगा, यहाँ पे तो मैंने पहले ही पलट दिया था, है ना। देखो यहाँ पे ये 100 माइनस एल था ना, तो ये सीधा सीधा ऐसा समझ लो, नहीं तो आपको काफ़ी कन्फ्यूजन हो जाएगी। ये अभी मैंने आपको थोड़ा सा इसको घुमा के बताया था, ये सी एल का मान ये होगा 23, ठीक है। तो ऐसी स्थिति में जब हम सी पी निकालेंगे तो ये मान रख देंगे कौन सा, 18, और नीचे ये दोनों जो भी वैल्यू दी गई है दोनों को जोड़ लेंगे, 18 प्लस 23 इंटू हंड्रेड। फार्मूला आप जानते हो ना, जब लाभ परसेंट निकालते हो तो लाभ परसेंट बराबर क्या होता है, लाभ बटा क्रय मूल्य। क्रय मूल्य मतलब दोनों का जो लागत मूल्य है, और गुणे कितना होगा, ओ कुछ गड़बड़ हो रहा है का, हाँ गुणे हंड्रेड होता है ना, लेकिन गुणे आपको क्या करना है इसमें, जितना का टोटल मूल्य लगा था, मतलब कंप्लीट प्राइस कितना था, 410, यही था ना। इसको हल करो कितना आएगा, जल्दी से करके मुझे बताओ और फटाफट चलो निकालो कितना आएगा। सभी के मान आ गए ना, ठीक है। इसका मान कितना आ गया, 180। देखो कुछ लोग काफ़ी कंफ्यूज होंगे तो मैं उनको यहाँ पे क्लियर कर दूं, भैया इसमें कंफ्यूजन की कोई बात ही नहीं है। आ, इन दोनों के जोड़ोगे बच्चा तो ये 41 हो जाएगा और ये 410, क्यों, आठ तीन ग्यारह के एक हासिल एक, दो एक तीन एक चार, ये कट गया 10 आ गया, फाइनल में 180 आ गया। यानी पहली किताब कितने की मिली थी, 180 की मिली थी। अगर हमें ऑप्शन दिया है तो भाई सीधी सी बात है, ऑप्शन नंबर सी सही हो गया, हमें दूसरे का निकालना ही नहीं है। क्यों नहीं निकालना है, क्योंकि और भी किसी ऑप्शन में 180 दिया ही नहीं है। अगर एग्जाम में करना तो यहीं पे काम खत्म हो गया, ठीक है। लेकिन मान लो अगर दोनों का निकालना है तो कोई बात नहीं, ये सीपी का आ गया, इसी तरह से आप सीएल का निकाल लोगे। सीएल में क्या होगा, पलट जाएगा, ये सभी गिनती जितनी भी है सब पलट जाएंगी। तो पलट के क्या करोगे आप, देखो जहाँ पे ऊपर 18 लिखे थे वहाँ पे दूसरा वाला नंबर लिखोगे 23, तो सी एल बराबर हो जाएगा बच्चा ये 23 और ये 18 प्लस 23 गुणा ये 410 ऐसे ही रहेगा। ये दोनों जुड़ेगा तो 41 हो जाएगा, आपको पता है, हाँ 41 हो जाएगा, ये कटेगा 10 आ जाएगा, फाइनल में 230 आ जाएगा। ऑप्शन मैच कर गया ना। चलो जल्दी से लिख लो, अगर कहीं नहीं समझ में आया कुछ भी तो आप निसंकोच कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं फिर अगले क्वेश्चन में तुरंत। इसको जल्दी से लिखिए, नोट करिए फटाफट, देर मत लगाइए क्योंकि वक्त बहुत तेज़ी के साथ भाग रहा है और हमें वक्त से आगे भागना है। जल्दी करिए। अगर अभी तक आपने चैनल को यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया भैया तो PVRstudy को अवश्य सब्सक्राइब करें और पढ़ते रहें। आपका अगला सवाल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कह रहा है कि मूल्य बढ़ा करके डिस्काउंट देना। देखिए अक्सर हम देखते हैं और सुनते हैं कि जब होली दीपावली आती है, रक्षाबंधन आता है या फिर कोई प्रकार का त्यौहार आता है, इंडिपेंडेंस डे या फिर रिपब्लिक डे आता है, तो हमारे जो भी कमर्शियल ऑनलाइन क्या बोलते हैं इनको, जो प्लेटफॉर्म है, अमेजन, फ्लिपकार्ट, मंत्रा वगैरह वगैरह वगैरह, ये क्या करते हैं, बचत वाला ऑफर ले आते हैं और कहते हैं कि पाएँ पूरे पूरे दस परसेंट की छूट, कैशबैक, फलाना धमाका, बहुत कुछ पाएँ। पता है क्या करते हैं? आपको बेवकूफ़ बनाते हैं, हमको भी बनाते हैं, सब लोग बन भी जाते हैं, खुश भी रहते हैं। पता है कैसे? देखिए क्वेश्चन जरा ध्यान से सुनना। कह रहा कि एक दुकानदार, एक दुकानदार एक वस्तु जिसका मूल्य सौ रुपये है, ठीक है, ध्यान से समझना, एक दुकानदार एक वस्तु जिस वस्तु का मूल्य सौ रुपये है दस परसेंट बढ़ा करके अंकित कर रहा है। मतलब कि एमआरपी क्या कर रहा है भैया, सौ रुपया की वस्तु पर एक सौ दस रुपये की एमआरपी लगा दिया, ठीक है। और फिर कहता है कि इसके बाद कस्टमर्स को, ग्राहक को दस परसेंट का छूट दे रहा है, वही महाबचत वाले ऑफर की तरह, ठीक है। तो बताइए, बताइए कि दुकानदार को कितना परसेंट का लाभ हो रहा है। अब कुछ बेवकूफ़ कहेंगे कि भैया दस परसेंट की तो छूट दे रहा तो लाभ कहाँ होगा उसको। अरे वो दुकानदार वाला पागल नहीं होता है, बहुत चतुर होते हैं वो सब भाई। हाँ तो देखो समझो, एक सौ दस रुपये क्या है, अब इसका एमआरपी हो गया, प्रिंट प्राइस एक सौ दस रुपये हो गया। मान लो आपने कुछ भी चीज़ खरीदा, गिफ्ट खरीदा, कुछ भी खरीदा, एक सौ दस रुपये हो गया। अब इस पे दस परसेंट की छूट दे रहा है, किस पे? एक सौ दस रुपये पे दस परसेंट की छूट दे रहा है। तुमको सौ रुपये तो पता ही नहीं कि सौ रुपये था इसका मूल्य, नहीं, उस पे छपा है मोटा मोटा एक सौ दस रुपये। अब इस पे दस परसेंट की छूट दे देगा तुमको, तो बताओ कितना रुपए की छूट मिलेगी। अरे भैया हो बाबू हो, एक सौ दस का दस परसेंट ग्यारह रुपये हुआ ना, कितना हुआ, ग्यारह रुपये हुआ ना, हुआ ना। तो यहाँ समझो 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 समझो, ग्यारह रुपये मतलब एक सौ दस रुपये में ग्यारह रुपये की छूट दे दिया। तो वस्तु को कितने रुपए में बेचा, कितने में बेचा, वास्तव में कितने में बेचा, कितने में बेचा भाई, इसमें से ग्यारह घटाओगे तो कितना होगा, नाइन्टी नाइन रुपये होगा ना। यानी वो क्या किया, सौ रुपये की वस्तु को नाइन्टी नाइन रुपये में बेचा और उसे एक रुपया क्या हुआ, लाभ हुआ कि हानि हुई, हानि हो रही ना यहाँ पे, समझ में आया ना। यानी यहाँ पर नाम मात्र का वन परसेंट, वन रुपये का क्या हुआ, लॉस हुआ, लेकिन दिख तो ऐसा रहा कि भैया दस परसेंट की छूट मिल रही, पूरा पूरा ढेर सारा बच रहा है ना। तो ऐसे ही बेवकूफ़ बनते हैं आप लोग। और हाँ, यहाँ पर तो ये संयोगवश एक पर एक रुपये की हानि भी हो गई, नहीं तो इनका जो प्राइस है ना बहुत लंबा बढ़ा देते हैं, उसके बाद इनको प्रॉफिट होता है, लॉस नहीं होता कभी भी। ऐसा दुकानदार कोई बेचेगा नहीं जिस पे लॉस होता है। बाकी कहेगा आपसे भैया मार्जिन नहीं है, एक रुपया नहीं मिलता है, मैं तो ऐसे बैठा हूँ। अगला सवाल आपके सामने है, क्वेश्चन नंबर आज का शायद पांचवा या छठवां क्वेश्चन होगा, जो भी है। देखिए, आपने अक्सर सुना होगा कि कहे और सुने जाने वाले शब्दों में से सबसे दुखकारी, कष्टकारी शब्द ये है, कि काश ऐसा होता, काश ऐसा होता, लेकिन ऐसा होता कहाँ है। वैसे कुछ क्वेश्चन है, देखो कह रहा है क्या कि एक दुकानदार, एक दुकानदार 810 रुपये में रेडियो बेचकर 10% की हानि उठाई। भैया वैसे मोबाइल का ज़माना आ गया, टीवी का ज़माना आ गया, रेडियो बेचारा रो रहा है, बेरोजगार हो गया। पहले भी ज़माना था जब मैं चाहता था तो हर एक स्टूडेंट, जो भी युवा है वो कान में रेडियो लगा के घूमते थे, खेत खलिहान स्कूल तक रेडियो जाता था, गुरुजी पकड़ते थे, बहुत मारते थे। लेकिन आजकल क्या है, मोबाइल में रेडियो आ गया, मोबाइल में टॉर्च आ गया, मोबाइल में कैलकुलेटर आ गया, मोबाइल में घड़ी आ गई, ये सब बेरोजगार हो गए बेचारे। हाँ चलो सुनो, कह रहा है कि एक दुकानदार 810 रुपया में रेडियो बेच करके क्या कर रहा है भैया, 10% की हानि उठा रहा है। मतलब कि 10% की उसको हानि हो रही जब वो 810 रुपया में बेच रहा है, यानी कि जो उसका कॉस्ट प्राइस था वो कितना था, 810 से 10% और अधिक था। ठीक है, समझने की कोशिश करो। तो यानी कहने का ये मतलब है कि 90% उसका रुपया मिल रहा है, बस 10% हानि हो जा रही, तो 90% पे 810 रुपया मिल रहा है। ठीक है, तो अगर 100% मिलता, 100% मिलता तो कितने रुपए मिलता, सोच के बताओ कितना मिलता। अगर 100% मिलता भैया तो कितना हो जाता ये 810 बटा नब्बे गुणा हंड्रेड, हाँ होता ना ये, होता ना ये, 9 से काट दो भाई साहब, 900 रुपया। यानी उस रेडियो का मूल्य कितना था बच्चा, 900 रुपये था। कुछ समझ में आया? जिसको 810 रुपये में बेचने पे 10% की क्या हो रही, हानि हो रही। तो कह रहा कि यदि वह इस रेडियो को 1035 रुपये में बेचता, यदि 1035 में बेचता तो उसे कितने परसेंट का लाभ होता, बताइए जरा सोचिए, लाभ परसेंट निकालना है। कह रहा कि यदि 1035 में बेचता तो कितने परसेंट का लाभ होता। चलो ठीक है, कोई बात नहीं, 900 रुपये में खरीदा था, लाभ परसेंट बराबर हमें पता है क्या होता है, लाभ गुणे सौ बटा कॉस्ट प्राइस। तो भैया 1035 में बेचता तो कह रहा कितने का लाभ होता। अरे भाई सीधी सी बात है बाबू, 900 रुपये उसका कॉस्ट प्राइस था, अगर 1035 में बेचता तो 135 रुपये एक्स्ट्रा मिल रहा था ना, मतलब उसका प्रॉफिट 135 रुपया हो रहा था ना। परसेंटेज में निकालना है, चलो निकाल लो, रोका किसने है, ये लो 900 रुपये, ठीक है, इनको काट दो, 9 से काट दो, हाँ कितना जाएगा, नौ एक कम नौ, नौ पच्चीस पैंतालीस बराबर कितना हो जाएगा, 15%। कितना, 15%। समझ में आया ना। यदि 1035 में बेचता तो 15% का क्या होता, उसको प्रॉफिट होता, मतलब कि लाभ होता। ठीक है, समझ गए ना आप? हाँ, इसको एक तरह से ऐसे भी कर सकते हो, मान लो जो मैंने यहाँ पे घटाया ये समझ लिया, 135 लिख दिया, इसको तुम ऐसा ना करो, इसको तुम ऐसे भी कर सकते हो, जो मैं यहाँ पे घेर रहा हूँ इसको देख लो, यहाँ पे डायरेक्ट 1035 रखो, गुणे 100 रखो, नीचे 900 रखो, दो शून्य से शून्य काट दो, 9 से काट दो बच्चा, 115 आएगा, यानी 115% ये क्या है, 115% टोटल प्रॉफिट है। लेकिन उसमें से 100% तो निकालेंगे कॉस्ट प्राइस ना, हाँ 100% उसका कॉस्ट प्राइस निकल जाएगा ना, तो मतलब 15% तब भी बचेगा। तो ये भी तरीका है। कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको फर्स्ट एंड सेकंड में से कौन सा तरीका बेहतर लगा। जल्दी करें, फटाफट करें भाई, देर ना करें। आप लोग इतना देर करते हो, ऐसे करोगे ना तो देर हो जाएगी। हाँ, देर ना हो जाए, कहीं देर ना हो जाए तो भाई देखना, नहीं तो देर ना हो जाए। और हाँ, PVRstudy को फेसबुक पर फॉलो करें और बिल्कुल फ्री कोर्स देखें, लेकिन जल्दी करें, इसमें भी कहीं देर ना हो जाए। अगला बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरा ध्यान से देखना है तो बड़ा आसान, लेकिन इसमें कैलकुलेशन थोड़ा सा बड़ा हो सकता है अगर आपको बेसिक नहीं आता तो। देखिए सुनिए, मोहन ने एक कार को दो लाख पचास हज़ार रुपये में खरीदा। अरे गिन लो, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, दो लाख पचास हज़ार, और उसी कार को तीन लाख अड़तालीस हज़ार रुपये में बेच दिया। तो कह रहा प्रॉफिट परसेंटेज बताइए, कितने परसेंट का लाभ हुआ फिर मोहन को? भैया सीधी सी बात है बाबू, आपको पता है कि हम क्या करेंगे, सेलिंग प्राइस से कॉस्ट प्राइस घटा लेंगे। अरे घटा लो ना, रोका किसने है, लगभग 98,000 आएगा। क्यों? अट्ठानबे हज़ार आएगा, तीन शून्य रहेगा, हो गया। परसेंटेज क्या होता है प्रॉफिट लॉस में, इसमें वो सॉरी क्या बोलते हैं उसे, लाभ प्रतिशत बराबर होता है लाभ यानी प्रॉफिट गुणे सौ बटा सीपी मतलब कॉस्ट प्राइस। यही होता है ना कहानी पूरी, हाँ यही होता ना भैया, यही होता ना बाबू। चलो पटक दो इनको, जितने सुनना है, चार सुनना थे ना, आ, ये लो सब कट गए। फाइनल में 980 बटा पच्चीस आएगा, इनको भाग दे के देख लो बच्चा, 39.2% आएगा लाभ। हाँ अब कहोगे इसका कैलकुलेशन तो मैं आता नहीं, 980 बटा पच्चीस कैसे करें, तो भैया हो बाबू हो, इसके लिए बेसिक मैथ देखो PVRstudy की जीरो लेवल वाली, नहीं समझ में आता तो निसंकोच कमेंट करके बता दो, मैं खुद इसे बताऊंगा, फिर से बताऊंगा, बार बार बताऊंगा, ठीक है। कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती और कुछ किए बिना यूं ही जय जयकार नहीं होती। थोड़ा मोटिवेट रहें और पढ़ते रहें। अगला सवाल तुरंत आ गया आपके सामने, क्वेश्चन नंबर 7। देखो क्या कहता है, कह रहा कि भैया रविशंकर ने एक कार को दो लाख पचास हजार रुपये में खरीद डाला और उसे 25% के प्रॉफिट पर बेच दिया। तो भैया ये बताओ कितने में बेचा? हर एक बच्चा करेगा ट्राई, जैसे मैंने बताया था, लाभ परसेंट बराबर फार्मूला लगा के, और फिर यहाँ से निकाल के मुझे बताओगे। जल्दी से कमेंट करके बता दो कितना आएगा, फटाफट कर दो भाई। हाँ, नर हो न निराश करो मन को, कुछ काम करो कुछ काम करो, जग में रहकर कुछ नाम करो। ये जन्म हुआ है किस अर्थ अहो समझो, जिससे यह व्यर्थ न हो। कुछ तो उपयुक्त करो तन को, नर हो न निराश करो मन को। अरे भाई कुछ तो करना यार, अभी नहीं कुछ समझ में आया, लोरी सुना रहा हूँ का। देखिए ध्यान दीजिए क्या कहता है भैया अगला सवाल, क्वेश्चन नंबर आठवां बड़ा ही अजीब सा है। कह रहा कि यदि कलम का मूल्य, यदि कलम का मूल्य पेन के मूल्य से है ना, बड़ी विडंबना, एक जगह कलम लिख दिया एक जगह पेन लिख दिया, ये थोड़ा सा गंदा लग रहा है ना। चलो कलम की जगह पे तुम दूसरा कुछ लिख लो, किताब। क्वेश्चन बनाना है सिर्फ और सिर्फ, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं। यदि किताब का मूल्य पेन के मूल्य से 25% कम है, कितना है, 25% कम है, यदि कलम का जो मूल्य है वो क्या है भाई, कलम का जो मूल्य यानी कि पेन का जो मूल्य है वो किताब से क्या है, ज़्यादा है ना। मैं एक बार उल्टा बोल रहा हूँ एक बार सीधा, तुम लोग कंफ्यूज हो रहे हो, फिर से देखो। किताब का मूल्य पेन के मूल्य से 25% कम है, तो कह रहा है कि फिर पेन का मूल्य कलम के मूल्य से कितना अधिक है। ऐसी स्थिति में कुछ लोग कहेंगे ये तो कुछ नहीं हुआ, जितना उससे कम है उतना उससे अधिक है। नहीं, ऐसा नहीं होता है। एक बार फिर से सुन लो, यदि किताब का मूल्य पेन के मूल्य से 25% कम है तो पेन का मूल्य किताब के मूल्य से कितने परसेंट अधिक है। इसके लिए क्या करोगे पता है आपको, बस यही सिंपल सा करना है, हंड्रेड माइनस, अरे ये सेवेंटी फाइव आएगा ना, इसको सौ में से घटाओगे तो सेवेंटी फाइव अपान सेवेंटी फाइव इंटू हंड्रेड, बस यही करना, बाकी कुछ नया नहीं करना भाई साहब। हाँ चलो, पच्चीस बटा पचहत्तर गुणा सौ, एक बटा तीन आएगा ना। फाइनल में इसको करोगे तैंतीस सही एक बटा तीन परसेंट आएगा, और अगर आप चाहो तो thirty three point three three percent भी लिख सकते हो। ऑप्शन में जैसे भी दिया हो एग्जाम में उसी के अकॉर्डिंग आप कर सकते हो। समझ में आया ना? हाँ, अगर इस तरह से कहीं मिल जाता है पच्चीस परसेंट की कमी है, कलम का मूल्य पेन के मूल्य, सॉरी किताब, किताब का मूल्य पेन के मूल्य से पच्चीस परसेंट कम है, तो जो पेन का मूल्य है वो किताब के मूल्य से तैंतीस पॉइंट तैंतीस नहीं सॉरी गलत पढ़ने का तरीका, बाकी उत्तर तो यही है, इसको पढ़ेंगे तैंतीस पॉइंट थ्री थ्री परसेंट। अगर तुम इसको तैंतीस पॉइंट तैंतीस परसेंट पढ़ोगे तो गलत है, ये तैंतीस नहीं है, ये जीरो पॉइंट थ्री थ्री है, क्योंकि एक से भी कम है वो, ठीक है। इतना क्या होगा, अधिक होगा। जल्दी करिए, नोट करिए फटाफट, अगले सवाल की तरफ आगे बढ़ते हैं। भैया जल्दी करो, जागते रहो, जागते रहो।
क्वेश्चन नंबर नाइन, ध्यान दीजिए, बहुत ही अच्छा सवाल है ये, जरा आपको थोड़ा सा कोशिश करना है समझने की। क्या कहता है क्वेश्चन नंबर नाइन, देखिए कह रहा है कि साबी ने, आ, ऐसा नहीं है, स्टार्टिंग से पढ़ते हैं क्वेश्चन, आज देख लेते हैं क्या है। कह रहा है कि जब ताज़ा मछलियों को सुखाया जाता है, ताज़ा मछली मतलब फ्रेश फिश, ऐसे तो बोलेंगे ना भाई, कुछ लोग मछली वछली खाते हैं, वैसे हम तो नहीं खाते हैं, लेकिन कह रहा है कि जब ताज़ा मछलियों को सुखाया जाता है तो उनका वजन एक बटा तीन हो जाता है। कितना हो जाता है भैया? एक बटा तीन हो जाता है। मतलब जो मछली तीन किलो की है वो सूख के एक किलो की हो जाती है। भाई सीधी सी बात है, कोई वस्तु अगर गीली होगी, ताज़ी होगी तो भारी होगी, अगर वो सूख जाएगी तो हल्की हो जाएगी। तो उस तरह से जब ताज़ा मछलियों को सुखाते हैं तो एक बटा तीन वो बचती हैं। और इसी क्रम में कह रहा है साबी ने या सविता ने या मोहनी ने, कोई भी नाम ले लो, उसने दो दो हज़ार सात सौ नौ किलो ताज़ा मछली खरीदा और कितने रुपए किलो खरीदा भैया? सत्ताईस रुपये किलो खरीदा। तो अब यहाँ से तुम ये निकाल लो कि कितना रुपए उसने लगाया, गुणा करोगे तिहत्तर हज़ार एक सौ तिरालीस रुपये लगभग आएगा। क्यों? अब मल्टीपल करना नहीं आता तो ये मुसीबत आपकी है। हाँ जल्दी से मल्टीपल कर लो, कितना आएगा? तिहत्तर हज़ार एक सौ तिरालीस रुपये आएगा। ठीक है, ये कितना हो गया? ओ, उसकी कॉस्ट प्राइस हो गया। ठीक है, चलो उसके बाद आगे हम बात करते हैं। कह रहा था कि जब इनको सुखाते हैं तो एक बटा तीन बचती है ना, तो भैया सुखाने के बाद इसने कितनी मछली बची? 903 किलो बची और उसे 97.5 रुपये पर केजी के हिसाब से बेचा। लेकिन तुम कहोगे ये कहाँ से आया? चलो ये सत्ताईस जीरो नौ, इसका एक बटा तीन कर लो, इसका एक बटा तीन कर लो बच्चा, तीन नवा सत्ताईस, ये दो हज़ार सात सौ नौ का एक बटा तीन करोगे तो नौ सौ तीन आएगा। अब आगे क्या कहता है, जरा ध्यान से सुनिए, एक बार सवाल को फिर से सुन लीजिए। कह रहा कि जब ताज़ा मछलियों को सुखाया जाता है तो उनका वजन एक बटा तीन हो जाता है। साबी ने 2709 किलो की मछली सत्ताईस रुपये किलो के हिसाब से खरीद कर और उसको सुखा करके, उसको सुखा करके 97.5 रुपये पर केजी के हिसाब से बेचा। ठीक है, मतलब खरीदा था सत्ताईस रुपये किलो और बेच रही है साढ़े सत्तानवे रुपये किलो। तो कह रहा फिर लाभ परसेंट बताइए, या फिर उसे कितने रुपए का लाभ होगा ये बता दो बस। भैया सीधी सी बात है, इनका आपको गुणा करना बाबू, इनका गुणा करोगे अट्ठासी हज़ार बयालीस पॉइंट फाइव लगभग इतना आएगा। ठीक है, आपको गुणा कैसे करें तो गुणा तो करना आपको आना चाहिए, इतना रुपये आएगा। इनको क्या करोगे, आपस में घटाओगे, आप इनको दोनों को घटाओगे। ठीक है, इनको दोनों को सब्ट्रैक्ट करोगे, जब अट्ठासी हज़ार बयालीस रुपये पचास पैसे से घटाओगे तो ये लगभग कितना आएगा भैया, चौदह हज़ार आठ सौ निन्यानवे रुपये पचास पैसे समथिंग आएगा, घटा के देखो फिर बताना। हाँ, इतने रुपए का क्या होगा, उसको प्रॉफिट होगा। जल्दी चलो फटाफट सब ट्रैक कर लो, देखो इतना आ रहा है। हाँ समझ में आना बात। तो ये हो गया क्वेश्चन, कितना मस्त था ना। एक बार फिर से सुन लीजिए कि जब मछलियों को सुखाया जाता है तो उनका वजन एक बटा तीन रह जाता है। एक बटा तीन रह जाता मतलब वही जो मैंने बताया कि जो मछली तीन किलो की है वो एक किलो की बचती है सूख करके। तो उसी क्रम में सावी ने या सविता ने सत्ताईस सौ नौ किलो की ताज़ा मछली खरीदा सत्ताईस रुपये की दर से और उसे सुखा करके 97.5 रुपये की दर से बेचा। तो बताओ कितना लाभ हुआ भैया? सीधी सी बात है, इसने लगाया था तिहत्तर हज़ार एक सौ तिरालीस और बेचा अठासी हज़ार में लगभग में, तो भैया इनको मिल गया लगभग पंद्रह हज़ार के आसपास, है ना। तो ये थी आपकी क्लास, कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। और हाँ, अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप उसे हमें बिल्कुल शेयर करें। पूरी क्लास देखने के लिए और हमारे साथ बने रहने के लिए आपको प्रेम पूर्वक दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। आपसे निवेदन होगा कि चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक अवश्य करें, जिससे कि आप इसी तरह से पढ़ते रहें और आगे बढ़ते रहें। तो मिलते हैं फिर अगली क्लास में, इंतजार करिएगा। मिलते हैं फिर, जय हिंद।